हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका अपना चैनल Aryan study centre में। फ्रेंड्स, आज हम लोग बहुपद का गुणा बनाना सीखेंगे। बहुपद का गुणा कैसे बनता है इसके बारे में सीखेंगे और मैं आपको दो दो तरीका बताऊंगा। फ्रेंड्स, आपको जो भी तरीका, जो भी मेथड अच्छा लगे आप उससे बना सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बोर्ड पर एक सवाल लिखा गया है, क्रमिक गुणनफल निर्णय करो। और यहाँ पे देखिए तीन बहुपद दिए हुए हैं, एक दो तीन, और हमें तीनों का गुणा करना है। तो सबसे पहले क्रमिक का मतलब होता है सीरियली नंबर से पहले हमें इन दोनों का गुणा करेंगे और इन दोनों का जो गुणनफल आएगा उससे फिर तीसरे वाले को गुणा करना है। तो चलिए पहला मेथड पहले विधि से बनाते हैं। तो first method one, method one में गुणा करना सीखते हैं कि कैसे करते हैं। तो सबसे पहले जो दो पद दिया है लिख दीजिए, एक्स प्लस वन, कुछ नहीं है का मतलब ब्रैकेट के बाहर यहाँ बीच में इंटू है, टू एक्स प्लस वन। अब देखते हैं यहाँ x प्लस वन है into two x plus one है। इसका मतलब यह हुआ कि इस x से इन दोनों का Multiply होगा, फिर वन का इन दोनों के साथ Multiply होगा। तो चलिए सबसे पहले x का हम करते हैं। तो x को टू एक्स से करेंगे तो टू, यहाँ x का पावर एक है और यहाँ x का पावर एक है, और हमें पता है कि जब भी चर संख्या का गुणा करते हैं और बेस बराबर होता है तो उस संख्या का पावर क्या होता है, जुड़ जाता है। तो यहाँ x का पावर एक, x का पावर एक, कितना हो गया, x का पावर दो हो जाएगा। तो यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर। फिर x को वन से गुणा करेंगे तो प्लस एक्स हो जाएगा। अब इससे इन दोनों में हो गया, अब इससे इन दोनों में करेंगे तो वन को टू एक्स से करेंगे तो टू एक्स, फिर वन को वन से गुणा करेंगे प्लस वन। अब देखिए यहाँ टू एक्स अकेला है, टू एक्स स्क्वायर, इसको अकेला लिख दीजिए। यहाँ एक्स और यहाँ भी एक्स है, तो ये देखिए दोनों प्लस में है, ये दो है और यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, तो दो और एक कितना हो गया, तीन एक्स प्लस वन। तो देखिए इन दोनों का गुणनफल कितना निकला, two x square plus three x plus one. अब हमें इसमें क्या करना है, तीसरे वाले पद से गुणा करना है, थ्री एक्स प्लस वन से। चलिए इससे गुणा कर लेते हैं। तो देखिए ये टू एक्स स्क्वायर से पहले इसमें गुणा करेंगे तो दो तिहाई छः, यहाँ एक्स का पावर दो है, यहाँ कुछ नहीं तो एक्स का पावर एक है, तो घात क्या हो जाएगा प्लस, तो दो और एक तीन, एक्स का पावर तीन। फिर टू एक्स स्क्वायर को वन से गुणा करेंगे तो प्लस टू एक्स स्क्वायर, इससे इन दोनों में गुणा हो गया। अब इस दूसरे वाले से इन दोनों में गुणा करेंगे तो तीन को तीन से गुणा करेंगे, तीन तिहाई नौ, एक्स और एक्स का गुणा होगा तो एक्स स्क्वायर। फिर तीन एक्स को वन से Multiply करेंगे, गुणा करेंगे तो तीन एक्स, इससे भी इन दोनों में हो गया। अब वन से इन दोनों में करेंगे तो वन को थ्री एक्स से गुणा करेंगे तो क्या होगा, थ्री एक्स, वन को वन से गुणा करेंगे तो वन। अब देखिए यहाँ छः एक्स का पावर तीन अकेला है, इसको अकेला लिख देंगे, यहाँ स्क्वायर है, यहाँ भी स्क्वायर, दोनों को ऐड कर देंगे तो नौ और दो ग्यारह, एक्स स्क्वायर प्लस, अब देखिए यहाँ तीन एक्स है, यहाँ भी तीन एक्स है, दोनों प्लस में जोड़ देंगे, छः एक्स प्लस वन।
तो ये रहा हमारा x plus one into two x plus one into three x plus one का गुणनफल। ये था पहला मेथड। अब चलिए चलते हैं हम लोग दूसरे मेथड से इस सवाल को। अब हम लोग मेथड टू से इस बहुपद को गुणा करेंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ क्रमिक गुणनफल बोला है तो पहले इन दोनों को गुणा कर लेंगे। तो दूसरा तरीका क्या है, तो x plus one लिखना है, उसके नीचे में हम लिखेंगे two x plus one, line खींचना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, इस नंबर से इसमें Multiply करेंगे तो दो एक्स को एक से Multiply करेंगे तो क्या होगा, टू एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ भी है यहाँ भी है तो प्लस इंटू प्लस प्लस होता है। दो को दो एक्स को एक से गुणा करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा। उसके बाद इससे इन दोनों में Multiply हो गया, गुणा हो गया। अब हम क्या करेंगे, एक से करेंगे तब इसके नीचे लिखना है। और एक चीज़ आपको याद रखना है, गुणा करने के बाद जो मिलेगा यहाँ पर वो उसके नीचे लिखेंगे, नहीं मिलेगा तो उसको हम लोग अलग में बाहर में लिखेंगे। तो एक को एक से गुणा करेंगे तो एक्स होगा, तो एक्स कहाँ है, देखिए यहाँ है, तो यहाँ लिखेंगे एक्स। फिर वन को वन से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन, तो वन यहाँ कहीं है क्या, नहीं है, तो इसको बाहर में लिखेंगे प्लस वन। अब इसे जोड़ देना है तो टू एक्स स्क्वायर प्लस दो और एक तीन एक्स प्लस वन, तो इन दोनों का गुणनफल two x square plus three x plus one आया। अब हमें इसमें इससे Multiply करना है, तो चलिए इसको यहाँ लिख लेते हैं two x square plus three x plus one, multiply करना है थ्री एक्स प्लस वन से। तो थ्री एक्स को पहले इनसे Multiply करेंगे तो तीन दूनी छः, एक्स का पावर दो है, यहाँ एक है तो एक्स का पावर तीन, फिर यहाँ प्लस है, यहाँ भी plus, plus into plus plus, तीन तीन नौ, एक्स को एक्स से गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स को एक्स से गुणा करेंगे तीन एक्स, इससे इन तीनों में गुणा हो गया। अब एक से हमें गुणा करना है तो एक से टू एक्स स्क्वायर में करेंगे तो एक्स स्क्वायर कहाँ है, देखिए यहाँ, तो यहाँ लिखेंगे प्लस टू एक्स स्क्वायर। फिर एक को तीन एक्स से गुणा करेंगे तो तीन एक्स ही आएगा, तो कहाँ है, यहाँ, इसके नीचे लिख देना है। उसके बाद एक को एक से Multiply करेंगे तो एक होगा और एक यहाँ कहीं है क्या, चर संख्या अचर संख्या अकेले कहीं नहीं है तो इसको साइड में लिख दीजिए प्लस वन। अब एक साथ ऐड कर देना है, छः एक्स पावर थ्री प्लस नौ व दो ग्यारह एक्स स्क्वायर प्लस तीन तीन छः एक्स प्लस वन। तो, तो ये रहा x plus one, two x plus one, three x plus one का दूसरे विधि से गुणनफल। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो यदि पसंद आया हो मेरे फ्रेंड्स और आपको ये दोनों तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो पर लाइक कमेंट अवश्य करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपका एक लाइक कमेंट और सब्सक्राइब हमें एनर्जेटिक बनाता है वीडियो बनाने के लिए, और हम फुल इंस्पिरेशन से वीडियो आपके लिए बनाते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।